असलाम अलेकूम, आर्बी लेक्चिर्स के साथ में हूँ मुहम्मद रिजवान और उसी सीरीज को हमने चेप्टर फर्स्ट जो है वो स्टार्ट किया वा था फर्स्ट एर का तो लास्ट ताम हमने मॉलिक्यूल के टॉपिक के पर डिस्कस किया तो उसे वह थोड़ा सा गर उसक कर लिए जाए तो मॉलिक्यूल हमने उससे पहले आइटम को डिस्कस किया था उसके बाद मॉलिक्यूल को डिस्कस किया तो उसके बाद नेक्स हमारा टॉपिक है अइन्स और यहाँ पर देखेंगे कि आइन विसिकली होता क्या है और आइन बनते कैसे हैं इसकी टाइप्स करते हैं तो आप सबने जैसे बच्चो के आपने पड़ा हुआ है कि हमारे पास एक्टम होता है और एक्टम से रिलेटिड आपने दो लाज भी पड़े हुए है जैसे हमने डुपलेट ला पड़ा हुआ है और इसके साथ हमने ऑक्टट ला जो है वो भी डिसकस किया हुआ है क कोई item जो है वो अपने वेलेंसल में दो लेक्टरन पूरा करना चाहिए तो उसको डुपलर लाग कहते हैं और अगर अगर अपने कोई item वेलेंसल में 8 लेक्टरन पूरे करता है तो हम उसका कहलें कि आक्टर ला कहते हैं तो एक्टम बिसिकली याद हो अपनों को stability gain करने के लिए इनके दरम्यान कहलो कि atoms में electron lose करने का भी behavior पाया जाता है और gain करने का भी पाया जाता है तो यही सेम बात होती है कि जब कोई atom gain कर लेता है उस condition में भी उसके उपर चार्ज आ जाएगा और जब कोई atom lose करेगा तो सेम केस उसमें फिर यह चार्ज ड्वैल्प हो जाएगा तो इसी वज़ासे हम बिसिकली वो जो जब चार्ज आ जाए किसी atom के उपर तो हम उसको किस category के अंडर पढ़ेंगे और यह चार्ज क्यों आता है क्योंकि आप सब को यह भी पता है बेटा कि जो atom होता है as a whole it is neutral कि यह neutral होता है क्यों neutral होता है अगर मैं इसका structure ड्रा करूँ अगर मैं सेंटर में इसको nucleus रखो that is positively charged और इसके गिर्थ यहां पे मारे पास shells मुझूद है इन shells में मारे पास क्या मुझूद होता है electrons और electrons are negatively charged तो जितना positive center में nucleus में होगा charge और nucleus में चार्ज positive क्यों होता है protons की वज़ा से तो यह जो electron और proton है basically हम यह कहते हैं कि atom के अंदर इनकी ratio सेम होती है तो जब एक electron यहां से निकल जाए तो हम यह कर बोलेंगे तो अगर यह electron gain कर ले तो इसके अंदर electron की तरह जाएगी जिसके वैसे negative charge जाएगा और positive charge कम हो जाएगा तो उस condition में again इसके अपर charge आजएगा तो इस तरह से atom अपनी stability को कहलो gain करने के लिए इसके अंदर दोनों ही रुजानात पाई जाते हैं यह electron lose भी करता है और electron gain भी करता है इसी condition को हमने किस के अंदर पढ़ना है ions की heading के अंदर पढ़ना है तो पहले ज़रा हम ion की definition देख ले तो I think हमारा concept में बजीद के लिए हो जाएगा तो हम इसको कहते हैं कि ions are species कि ions ऐसी species हैं that contain charge that यह कहलो कि हमारे पास जो ऐसी species हैं which contain जा that contain positive और negative charge positive और negative charge तो यहाँ पर हम देखें तो हम यहाँ से concept में फिर clear हो गया हमारा कि ऐसी species जिनकों पर positive या negative charge मजूद होगा उसको हम क्या नाम देंगे आइन का नाम देंगे अब यहाँ पर स्वाल यह पैदा होते हैं कि what species what are those species which are some positive or negative charge तो वो कौन से species हैं species है क्या basically species हम एक group को कहते हैं वो species items का कोई group हो सकता है वो species हम बायो के अंदर जैसे organisms का group पढ़ लेते हैं वो उस condition में एक species हो जाता है लेकिन यहाँ पर हम simplify करने के लिए मैं बच्चों आपको यह कहूंगा कि species से मुराद आप यह ले लें कि वो कोई एक element हो सकता है या वो हमारे पास कोई compound हो सकता है तो या compound की फोर्म में compound से बहतर यह हैं कि आप उसको यह समय ले element हो सकता है या वो हमारे पास molecule हो सकता है मतलब ज़्यदा बहतर जो फोर्म है that is molecule कि हमारे पास वो molecule हो सकता है element के उपर चार्ज हो सकता है या किसी molecule के उपर तो element के उपर जब होगा तो उसको हम भी discuss करेंगे कि वह positive होगा तो तब वो क्या कहलाएगा जब वो negative होगा तब वो क्या कहलाएगा और अगर molecule के ओपर होगा तो इससे next topic है that is molecular iron तो हम उसके अंडर इसको topic है उसके अंडर इसको cover up कर लेंगे कि molecule पर अगर चार्ज हो molecule के ओपर तो वो क्या होगा कि अभी हमने बोला कि इसके दो parts हैं कि एक iron जो है हमारे पास उसके पर दो किसम का conditions हो सकती है तो positive charge हो या negative charge हो तो यही से हमने यह समझो कि next हमारे पास iron की type ही है कि अब हम यह पता चल गया कि iron होता क्या है अब iron's दो तरह क्यों हो सकते है एक हमारे पास हो सकता है कैट आइन और एक हमारे पास क्या हो सकता है एन आइन अच्छा एक चीज़ यहां पर यह जिन में रखें कि यहां पर कैट आइन जमीन positive charge containing species यह हम यह बोलेंगे कि एक neutral atom जिसके किसी element का ऐसा atom जो के neutral हो पहले लेकिन उसके अंदर से electron lose हो जाए तो वो हमारे पास क्या बनाएगा एक कैटाइन बनाएगा अब one by one हम इन दोनों की ज़रा definitions को कहलो के explain करके देख लेते हैं कि what is कैटाइन and what is anion तो यहाँ पर पहले हम ज़रा discuss करते हैं कैटाइन के बारे में कैटाइन हमारे पास होता क्या है तो हम इसको यह कहते हैं कि कैटाइन basically atom atom of an element which has या which contain positive charge which contain positive charge के ऐसा किसी element का item जिसका पर positive charge जो उसको हम क्या नाम देंगे कैटाइन का नाम देंगे और यहाँ पर इसकी formation कैसे होगी है तो हमें definition समझ में आ गई अचा इसकी अंदर देखें इसकी example भी एक ले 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 लिए example हम ले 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 थे हैं कि हमारे पास को कहए टाइन है H positive जैसे आपने अकसर बच्चों को याद रहता है कि H positive हो सकता है या हमारे पास H positive के साथ हम यह कह सकते हैं aluminium plus 3 आपने पढ़ा होगा या magnesium plus 2 के बारे में आपके मांडने होगा तो इस तरह से sorry मेरा गला जो है वो एक दो दिन से disturbed है तो मेरे खाल में यह भी सांसाती होते है क्योंकि we all are human beings तो यह life का एक हिस्सा है तो इसलिए sorry for inconvenience and disturbance तो खेर यह भी हमारी एक्जमेद आ रही है कि हमने आपके लिए जो भी है बरदास करके लेकिन आपके concepts को हमने बिलकुल दुरूस करना है तो अच्छा यहां बे हम क्या बात करें थे कि atom of an element which contains positive charge example इसकी क्या हो सकती है ह positive aluminium पॉस के उपर positive charge या magnesium के उपर positive charge आ सकते है तो यहां बे हम यह कहते हैं इसकी formation के अगर हम बात करें कि यह formation इसकी होगी कैसे formation अगर हम देखें तो हम यह बोलेंगे इसकी कि when neutral atom loses an electron कि जब एक neutral atom एक electron को lose करता है तो हम यह बोलेंगे कि उसको पर charge क्या जाता है positive charge आ जाता है जैसे let's suppose यह करें कि मेरे पास यहां पर कोई A type malikul है अब पहले यह neutral state में exist कर रहे है लेकिन जैसे इसमें से electron निकला तो इसको पर पर चार जा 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 प्लस अगर वो एक electron निकला तो प्लस वान आ जा जा तो यहां से एक electron इसमें से lose हो गया अच्छा यह जो basically behavior है कि electron lose करना that के लोके ज़्यदा जो prominent है that is prominent in metals जैसे हम देखते हैं प्रोडिक टेबल के अंदर हमारे पास most red side पे जो alkali metals आता group one group two alkaline earth metals उनके अंदर behavior यह पाय जाता है कि वो अपना एक electron lose करती है जिसके वैसे उनके पर charge क्या जाता है positive charge आ जाता है तो यहां पर हम इसकी formation इस तरह से पढ़ लेते हैं कि इनके अदर से electron lose होता है और again जब हमने यह बोला है कि दोनों को बराबर है अ यहां से देखें एक electron हमने निकाल दिया तो पीशी कर रहे जगा एक electron लेकिन positive charge तो पहले neutral घबराबर था तब positive dominate करेगा तो इसी वज़ा से हमारे पास जिसके पर कैट हैं को हमने यह बोला है कि कैसा element होगा जिसके पर positive charge मजूद होगा अच्छा यहां पे हम यह भी कह सकते ह कि जरूरी नहीं है कि हमारे पास यह plus one ही है हमेशा यह positive depending upon the number of electron lose कि कितने electron lose करता है कैटम उस लियास से हमारे पास यह जो positive charge है वो develop हो सकते हैं जैसे अगर कोई मैंने यहाँ पर example लिखी है H positive इसका मतलब है इसने एक electron lose किया हुए aluminium के उपर plus three लिखा हुए it means कि इसके valence cell में से तीन electron जो इसने क्या कियें lose कर दी है जिसके वैसे इसके उपर plus three चार्ज आ गया है और में निक्षे में देखे तो इसके उपर plus two charge क्यों है क्योंकि यहां पर क्या है कि यहां पर इसमें से दो electron lose हो चुके हैं तो जितने number of electrons न होने उसमें से निकालना है जैसे आटल्स के अंदर देखें तो वह naturally behavior शो करते हैं तो एक यहां भी हम यह कहलो कि यह बी एक इस से related बात ही है कि कैटाइन formation is always endothermic reaction endothermic reaction मैंने क्या बोला है कि कैटाइन formation यानि कैटाइन जो जब भी बनता है तो वो formation हमारे पास क्या होगी shows endothermic reaction और endothermic के मतलब क्या होता है thermic basically हम किसको बोलते हैं जिसके अंदर heat का involve हो और endo means किसके अंदर involve होगी तो यहां मतलब कि यह जो हमारे पास यहां पे energy जो होगी वो absorb होगी कि जब हम इसको अटम को neutral को energy देंगे तो उसमें से electron gain कर लेंगे निकाल लेंगे तो इसलिए हम लोग इसको norm ने कहते हैं these are endothermic in nature here endothermic reaction है कैटाइन formation अब इसी चीज़ को हम इसके reverse पढ़ लेते हैं कि हमारे पास यसे हमने कैटाइन की बात की है तो हम discuss कर लेंगे इसी तरह anion को दूसरे नवर पर हम इनका इस तरह से आपको अगर देखा जाएं तो ये short question के अंदर easily आ सकता है कैटाइन और anion के दिरम्यान क्या करें difference करें क्यूंकि इस chapter में से long to numerical आना है लेकिन mcqs और short हमारे पास से होंगे वो इस chapter में से आएंगे और जो last minute topic discuss किया था that was molecule वो उसके अंदर तो भी बहुत ज़दा mcqs भी मजूद थे जैसे वो hemooglobin का जिकर किया गया था या molecule की general definition हमसे पुछी जा सकती है या उसके types पुछी जा सकते है short question के लिहांसे तो अब यह जितनी basic some definitions पढ़ रहे हैं they all are very important for the point of view of short question अच्छा अब यहां भी हम क्या बोलेंगे के atom अब उसी के बाद reverse कर दे atom of an element के किसी element का वो atom which contains negative charge तो ऐसा किसी element का atom जिसके पर negative charge हो उसको हम क्या नाम देंगे an an का नाम देंगे जैसे example हमारे पास क्या हो सकती है जैसे आपने की पढ़ाओगा OH negative याद हो यह मैंने इसलिए पहले लिखता हूँ कि आप लोगों को यह general याद रहते हैं जो positive और OH negative खैर OH negative नहीं हम यहां पर atom की बात करें यह तो यहां पर group of items होदेगा तो अब यहां पर कलोरीन negative की बात कर लें एक item है फलोरीन जितने भी हैलोजन होते हैं तो यह all are electron negative in nature जो के predictable में most left side पर मज़ूद है हमारे पास इस तरह metals होते हैं electro positive और इस तरह हमारे पास electron negative होते हैं अब इनकी अगर हम formation देखें तो यह हमेशा क्या करते हैं कि electron जो होगे वो gain करेंगे जैसे let's suppose कि मेरे पास एक item है that is B यह एक electron gain करेगा और electron gain के पास इसके बाद क्या जाएगा negative charge इसके पर develop हो जाएगा और फिर again यह negative charge एक नहीं हो सकता है इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं develop हो सकते हैं depending upon कि इसने कितने electrons gain किये हैं और again अब यहाँ पर चुंके अब यहाँ पर already suppose करें कि हमारे पास electron मजूद है बाहर से एक electron आता है वो electron इसके साथ gain यहाँ पे अंटर करवाना चाहता हूँ तो चुंके जो already electron मजूद है और जो incoming है उनके दिरमें repulsion होगी तो इसको आल आर यह कहलो कि exothermic reactions वो हमारे पास क्या होता है नेचर में exothermic reactions होते हैं तो यहां से हम इसको यह देख लेंगे यह चोटी-चोटी सी definitions है तो hopes हो कि आपको यह भी concept clear हो गया होगा इसके अंदर थोड़ी से हमने बात की item के basic structure था उसके लिहाँ से भी तो hopes हो कि आप इसको भी अच्छी तरह से understand करेंगे और again in the end के इसके बाद हम next topic होगा वह molecular iron होगा लेटरी तो वह इससे है लेकिन उसके अंदर थोड़ी से ज़्यादा detail है तो हम next lecture के अंदर उसको discuss करेंगे तो उमीद आइए समझा गया होगा आइन्स वाला topic अगर इसमें को problem हो तो do let me know तो I will इन्शाला I will answer your question और कोई problem है जो समझ आ जाती है अच्छा ये भी है एक चीज़ अगर आप topic अच्छी तरह से understand करते हैं तो we should be responsible कहलो कि हम अगले बंदे को उसको appreciate लाजमी करें तो आपने अगर appreciation करनी है तो आप वो भी comment section में लिख सकते हैं मुझे अंतजार रहेगा thank you so much